तीन दिन इन पत्तों को उबाल कर पी लिजे आपकी डाइबेटीज जड़ से खतम हो जाएगी करना मत भूलेगा क्योंकि आपका एक शेरिंग ना बहुत सारे लोगों की जिंदिकी को खुशनुमा बना सकता है भैतर बना सकता है डाइबेटीज आजकल के समय में बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है अगर सरकारी आकड़ों की माने तो कम से कम भारत में 60 मिलियन लोग डाइबेटीज की समस्या से जोड रहे है देश की अबादी का 7.8 परतीशत हिस्सा डाइबेटीज रोगी का है शरीम में जब बलड शुगर की मातरा आनियंतरित हो जाती है तो डाइबेटीज का खत्रा बढ़ जाता है इस बिमारी से पीरित लोगों की इम्मुनिटी कमजोर होती है जिसकी वज़ा से हमें और जादा ध्यान देना पड़ता है दवाईयों के साथ कई घरेलो नुस्खे भी ऐसे हैं जो डाइबेटीज को सिरफ नियंतरित नहीं बलकि मैं आपसे कहूंगी की जड़ से खतम कर सकते हैं और वो नुस्खा है अम्रूत के पत्ते का इस्तमाल जी हाँ तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चानल पर नहीं है तो आपसे गुजारेश है की चानल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जब प्रेस करते हैं तो आल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आप हर वीडियो देखकर अपनी जिंदिकी को और बह वाइटमिन C होता है जो सेहत को कई तरह से लाब पहुंचाता है अमरूत के पत्ते के सेवन से वजन घटाने में भी आपको मदद मिलती है क्योंकि ये आपके पाचर तंत्र को दुरूस करता है United States Department of Agriculture के अनुसार 100 ग्राम अमरूत में केवल 68 कालोरी और 8.92 ग्राम नाच्रूल शुगर होती है ऐसे में इसे खाने से आपको कई स्वास्ते लाब हो सकते हैं अमरूत के पत्ते डायबेटीज के मरीजों में बलड शुगर को काबू करता है प्री डायबेटीज के मामले में भी इसका सेवन बहुत जादा फायदेमंद है इससे फास्टिंग शुगर कंट्रोल करने में आपको मदद मिलती है ये तत्व सुक्रोस और मॉल्टोस को खून में एब्सॉर्ब होने से रूखता है अमरूत के पत्तों में मौजूद करने वाले एंजाइम अलफा ग्लूकोसेट्स के कारे को कम करते हैं अमरूत में लो ग्लाइकमालिक इंडेक्स यानि जी आईजी होता है जो ब्लड शुगर को बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है कंट्रोल करने के साथ उसको जड़ से खतम भी करता है अमरूत के पत्तों मे कैसे करना है अगर आप शुगर से बचना चाहते हैं या फिर वेट लॉस करना चाहते हैं आप चाहे तो अमरूत के पत्तों का सेवन ऐसे भी कर सकते हैं डारेक्ट कर सकते हैं वैसे अमरूत के पत्तों से बनी चाय आपके स्वास्ते के लिए बहुत फायदेमंद है इसे बन तो बेर के खाना खाने के एक खंटे बात और रात को सोने से एक खंटा पहले और खाना खाने के एक खंटे बात ऐसा अगर आप दिन में तीन बार लेते हैं तो आप नोटिस करेंगे कि आपकी diabetes बिल्कुल जड़ से खतम हो गई है और आपको future में अगर diabetes नहीं है तो नहीं होगी in fact आपका इससे weight loss होना भी start हो जाएगा क्योंकि जो आपका low metabolism होता है तबी जो आप खाते हैं वो आपके fat में convert होता है और आपके side के bulges fat बढ़ने लगता है तो अगर आप इसका saving करेंगे तो आपका digestion बहुत अच्छा होगा आप जो भी खाएंगे वो आपको पचेगा आपके शरीर में energy देगा ना कि fat देगा तो बस इसका saving करें और आपके अंदर क्या क्या बदलाव आए वो मुस्से जरूर शेयर करियेगा ऐसे कुछ नया और भैतर लाती रहूंगी आपके जिंदिकी को और खुशनमा बनाती रहूंगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में पाई